वैसे तो हमारे हफ्ते के हफ्ते निकल जाते हैं और हमारे सामने कोई भी आईपीओ आता ही नहीं है, और ये एक ऐसा हफ्ता है फॉर अ चेंज जहां पे हमारे सामने पांच पांच आईपीओ एक साथ आ चुके हैं, तो हमारे दिमाग में कंफ्यूजन होना लाजमी है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एज पर सोर्सेस आज के दिन ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है हर एक आईपीओ का और ग्रे मार्केट में क्या रैंकिंग चल रही है हर एक आईपीओ की। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए, कोई भी काम करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करना मत भूलिएगा। हम सिर्फ ये इंफॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं कि आज के दिन ग्रे मार्केट का प्रीमियम क्या चल रहा है एज पर सोर्सेस हर एक आईपीओ का, और फिर हर एक आईपीओ को अपने ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग उसे रैंकिंग देने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर कर देता हूं जो आपको किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने के लिए, स्पेशली जिस समय काफी क्लैशेस हो रहे हो, ध्यान में रखना चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर कोई एक ऐसा आईपीओ जिसमें बहुत ज्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन आ गया है या फिर आने की एक्सपेक्टेशन है, उसमें या तो हमारे लिए अट्रैक्टिव होती है रिटेल कैटेगरी, नहीं तो अट्रैक्टिव होती है HNI big category. HNI small category एक ऐसी कैटेगरी है जहां पे सब्सक्रिप्शन मिलने के चांसेस सबसे कम होते हैं। होता क्या है, हमें कई बार लगता है यार मेरे पास 10 लाख रुपए तो नहीं लगाने के लिए, पर फिर भी मैं लगाऊं तो कम से कम 2 लाख की एप्लीकेशन तो लगाऊं ताकि अगर अलॉटमेंट आए तो 2 लाख का माल तो मिले और मुझे प्रॉफिट भी अच्छा हो। इस उम्मीद से मेजॉरिटी लोग आज के दिन लगा रहे हैं एचएनआई स्मॉल में, जिसकी वजह से एचएनआई स्मॉल की अट्रैक्टिवनेस काफी कम हो चुकी है, ध्यान रखिएगा। सेकंड, अगर आप किसी भी आईपीओ में अप्लाई करते हैं और जब तक आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तब तक आपको अपने सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट मिलता रहता है। तो कई बार मैंने कमेंट में देखा है कि आनंद हमारे 5-6 दिन आईपीओ में पैसा ब्लॉक रह गया या 2 दिन पैसा ब्लॉक रह गया, अब मैं क्या करूं, हमेशा हमें लास्ट डे पे लगाना चाहिए या फिर अब मेरा इंटरेस्ट तो लॉस हो गया और मेरे को अलॉटमेंट भी नहीं मिला। आपको टेंशन की बात नहीं होती है, जब तक आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है और आपके बैंक से पैसा नहीं कटता है तब तक आपको आराम से उसका सेविंग बैंक का इंटरेस्ट मिलता रहता है। बहुत सिंपल सी बात है। थर्ड, काफी सारे मैंने वीडियोस देखे जहां पे गलत गलत तरीके बताए जा रहे हैं जिससे आप अपने सब्सक्रिप्शन चांसेस बढ़ा सकते हैं। ऐसे रैंडम वीडियोस पे विश्वास मत करिएगा। सिर्फ एक तरीका है अपने सब्सक्रिप्शन के चांसेस को बढ़ाने का, वो है कि आप मल्टीपल नाम से अप्लाई करें। अपनी फैमिली में जितने भी मेंबर है हर एक मेंबर का, इवन एचयूएफ का आप डीमैट अकाउंट खुलाएं और वहां पे अप्लाई करने की कोशिश करें। एचयूएफ का डीमैट अकाउंट खुलाने के लिए फिजिकल प्रोसेस होता है, अगर उसमें हमारी टीम की हेल्प की रिक्वायरमेंट है, just as a gesture, description में आपको सारे लिंक और डिटेल्स मिल जाएगी डीमैट अकाउंट से रिलेटेड, जो आपको हेल्प कर भी देंगे। तो ध्यान रखिएगा इस बात का, हर एक आईपीओ में आपकी सिर्फ एक ही एप्लीकेशन होनी चाहिए, इस चीज का ध्यान रखिएगा। एक्सेप्शन इस वीक में आता है टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ। टाटा टेक्नोलॉजी के आईपीओ में आप 3 एप्लीकेशन लगाएंगे फिर भी आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगी। पहली एप्लीकेशन होगी आपकी रिटेल या फिर एचएनआई बिग, जो आपकी इच्छा करे। सेकंड एप्लीकेशन आपकी हो सकती है शेयर होल्डर कोटा की, अगर आपके पास ऑलरेडी शेयर होल्डर कोटा में कट ऑफ डेट से पहले टाटा मोटर के शेयर थे तो। एंड थर्ड आपकी एप्लीकेशन हो सकती है एम्प्लॉय कोटा में, अगर आप इस पर्टिकुलर शेयर में एम्प्लॉय कोटा में एलिजिबल है तो।
अब बात कर लेते हैं उस चीज की जिसके लिए आप इस वीडियो को शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले नाम आता है Tata Technologies IPO का, जिसकी रैंकिंग भी वन हो जाती है और as per sources Tata technology IPO में आज के दिन ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 70% का। नंबर टू पे नाम आता है गांधार ऑयल रिफाइनरी आईपीओ का, जिसमें आज के दिन ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है एज पर सोर्सेस 40% का। थर्ड नाम आता है हमारे सामने Indian renewable energy development agency, एक गवर्नमेंट मिनी रत्ना कंपनी है जो काफी इंटरेस्टिंग फाइनेंशियल्स के साथ, मोर इंपॉर्टेंटली एक ऐसी कंपनी है जिसकी प्राइसिंग काफी कम है। मतलब जब भी कोई एक ऐसा आईपीओ आता है जिसकी प्राइसिंग सौ रुपए के नीचे की होती है, उसमें अट्रैक्शन एनी विचेस बढ़ जाता है और यहां पे हमारा ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है एज पर सोर्सेस 25% का। फोर्थ नंबर पे आता है Flair Writing, जिसमें ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 20% का as per sources. And finally हमारे सामने नाम आता है फेड बैंक फाइनेंशियल सर्विसेज, जिसमें ग्रे मार्केट प्रीमियम आज के दिन तीन परसेंट, थ्री परसेंट के आसपास चल रहा है। I hope आपको इस वीडियो से काफी कुछ क्लैरिटी मिली होगी। आप कौन-कौन से आईपीओ में अप्लाई करने वाले हैं मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। हैप्पी लर्निंग, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा।